Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, गणित की कुछ महत्वपूर्ण क्लास लेकर के आया हूं, आपको बहुत पसंद आएगी क्योंकि रेगुलर यही प्रश्न रिपीट हो रहे हैं Exam में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक चिड़ियाघर में कुछ बंदर तथा कुछ तोते हैं। यदि कुल पैरों की संख्या बावन है और सिरों की संख्या बीस हो तो ज्ञात करो कि उस चिड़ियाघर में कितने बंदर तथा कितने तोते हैं। देखिए, याद रहना, इस प्रश्न में क्या होगा, एक चार प्रश्न चार पैर वाला जानवर होगा और एक दो पैर वाला होगा। ठीक है, चार पैर वाला बंदर दिया गया, दो पैर वाला तोता दिया गया। निकालना आपको दो, दोनों है, बंदर भी निकालना है, तोते भी निकालने। ठीक है, सबसे पहली बात कि जो सिरों की संख्या है उसे लिख लो। जो सिरों की संख्या कितनी है भैया, बीस है, सिरों की संख्या बीस है। सबसे पहले आप निकालिए चार पैर वाला, सबसे पहले बंदरों की संख्या निकालिए। जब चार पैर वाले की संख्या निकालेंगे आप तो इसके अपोजिट दो पैर वाला होता है तोते, तो दो से गुना करिए। हम चार पैर वाला निकालना है लेकिन गुना करेंगे इसके अपोजिट से, दो पैर वाले से। ठीक है, बीस का गुना दो से कर दूंगा चालीस, चालीस सिर हो गए, सिर ही तो लिए थे मैंने बीस, चालीस हो गए। अब इसका अंतर कर देंगे हम पैरों की संख्या से, पैरों की संख्या से अंतर कर देंगे। पैर कितने हैं, बावन, बावन में से चालीस जाएगा, बारह आएगा। इस बारह को दो से कटा दो, कितना निकल के आएगा, छह। इसका मतलब बंदर कितनी है, छह। हम किसकी संख्या निकाल लेते, बंदर की तो निकाल लेते, चार पैर वाले की, इसके अपोजिट से गुना करते हैं। अब बंदर हो गए मेरे पास, मेरे पास देखिए टोटल सिर कितने थे, बीस सिर थे। अब बीस में से छह बंदर हो गए तो भैया चौदह आपके तोते होंगे कि नहीं होंगे, बिल्कुल होंगे। तो छह और चौदह बिल्कुल सही जवाब। चौदह और छह कहां पर है भाई आपका, चौदह और छह मेरे पहले ऑप्शन में सही हो गया, खत्म प्रश्न। क्लियर है सभी को, आसानी से निकाल लिया। एक का निकाल लो, दूसरे का तो अपने आप पता लग जाता है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक कबीले में कुछ बकरियां तथा कुछ मुर्गे हैं। यदि कुल पैरों की संख्या अस्सी हो और सिरों की संख्या पच्चीस हो तो ज्ञात कीजिए कि कबीले में कितनी बकरियां तथा मुर्गे हैं। भाई एक चार पैर वाला जानवर होगा, एक दो पैर वाला होगा, बता चुका हूं। सबसे पहले क्या करते हैं, चार पैर वाले निकाल लेते हैं। तो हमें करना क्या है, सबसे पहले सिरों की संख्या ले लेनी है, कितनी है, पच्चीस। हम क्या निकाल रहे हैं, चार पैर वाला निकाल रहे हैं ना, तो उसके अपोजिट दो से गुना कर देंगे बस। पच्चीस दूने का पचास, गुना करने के बाद जो पैरों की संख्या है उससे अंतर कर देंगे। पचास में अस्सी में से पचास घटा देंगे तीस, और बस दो से डिवाइड कर दो, कितना आ गया, पंद्रह। तो पंद्रह बकरियां हैं, चार पैर वाला निकल के आ गया, कितनी बकरियां, पंद्रह बकरियां हैं। टोटल सिर कितने थे मेरे पास, पच्चीस सिर थे। पच्चीस में से पंद्रह सिर बकरी के हो गए, तो दस सिर किसके बचेंगे भैया, मुर्गे के बचेंगे कि नहीं बचेंगे। बस खत्म हुआ प्रश्न। बकरियां और मुर्गे कितने हैं, पंद्रह बकरियां और दस मुर्गे, आंसर हो गया।
आसानी से समझ में आ गया सभी को, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक थैले में 50 पैसे तथा 25 पैसे के 200 सिक्के हैं। यदि थैले में कुल 90 रुपए हों तो प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात करो। आपको क्या करना है, ये वैल्यू देखनी है, ये पैसे में देख रखी है, ये वैल्यू पैसे में है और ये वैल्यू रुपए में है, तो आपको अलग अलग यूनिट है, तो पैसे को भी रुपया बना लो या फिर रुपए को पैसे बना दो, एक यूनिट कर दो। तो हम क्या करेंगे, पैसे को भी रुपया बना लेंगे। हमारे पास क्या है, 50 पैसे के 200 सिक्के ये मान लेते हैं, 50 पैसे के कितने, 200 सिक्के, और रुपए में बनाने के लिए हम 100 से डिवाइड कर देंगे। 25 पैसे के कितने, 200 सिक्के, 25 पैसे के कितने, 200 सिक्के, और रुपए में बनाने के लिए 100 से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, अब देखिए दो जीरो से दो जीरो कटा तो पच्चीस, पचास का गुना दो से कर दूंगा, ये 100 हो गया। यहां पर भी दो जीरो से दो जीरो कटा, 25 का गुना दो से कर दूंगा, ये 50 हो गया। अब ये भी रुपया हो गया, ये भी रुपया हो गया, और ये कितना हमारे पास रुपया है, कितना, 90 रुपया। लगा दो भैया एलिगेशन मेथड, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? बिल्कुल आएगा। 50 और 90 का अंतर 40, 100 का 90 का अंतर 10, जीरो से जीरो कटा, अनुपात कितना है, चार अनुपात एक। मतलब ये हुआ कि यहां पर मेरे पास कितना था, 50 पैसे वाले सिक्के थे, मैं इधर नोट कर देता हूं, इधर 25 पैसे वाले थे। ठीक है, अनुपात कितना निकल के आया, चार अनुपात एक निकल के आया, इनका चार अनुपात एक, यही तो निकल के आया है। अब देखिए चार और पांच अनुपात, चार और एक अनुपात को मिला दूंगा मैं, कितना हो जाएगा, पांच अनुपात हो जाएगा। टोटल सिक्के मेरे पास कितने थे, 200 थे, तो 5 से मैं 200 में डिवाइड कर दूं, कितनी बार जाएगा, 40 बार। 40 का गुना 4 से कर दूंगा 160, 40 का गुना 1 से कर दूंगा 40, और दोनों का अगर मैं मिला दूं तो 160 और 40 कितने सिक्के हो गए, 200 सिक्के हो गए। कितने हो गए भैया, 200 हो गए। तो प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या पता करनी थी। 50 पैसे के 160 सिक्के हैं और 25 पैसे के 40 सिक्के हैं। यही आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। क्लियर सभी को? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक ग्वाला दूध में पानी किस अनुपात में मिलाए कि मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेचने पर उसे 25% का लाभ हो। दूध में पानी, पहले दूध है फिर पानी है, ठीक है, पानी है। अब दूध क्या होगा, 100% होगा, पहले तो दूध 100% में, उसमें पानी कितनी मात्रा में है नहीं मिलाना, नहीं पता कितनी मात्रा मिलाना, तो मान लेते हैं एक्स प्रतिशत में। अब दूध हमारा 100% है, हम क्या करें, हम पानी को किस अनुपात में मिलाएं, किस में परसेंट, 25% लाभ हो जाए। तो दूध मेरा 100% है, दूध की मात्रा तो 100% ही रहेगी, मुझे 25% का लाभ मिलाना है, तो मुझे क्या करना होगा, उसमें 25% का पानी मिलाना होगा। 25% पानी मिलाऊंगा मैं, मिलाऊंगा कि नहीं मिलाऊंगा भाई, मुझे जितने परसेंट फायदा चाहिए मैं उसमें उतने परसेंट का पानी मिला दूंगा। दूध की मात्रा तो मेरी 100% हो गई।
क्लियर है? अब वैसे कटा लो, प्रतिशत से प्रतिशत गया, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, चार अनुपात एक हमारा सही आंसर हो जाएगा। इसका मतलब ये है, आपसे कहा था कि दूध में पानी किस अनुपात में मिलाए कि मिश्रण को क्रय मूल्य पर बेचने पर उसे पच्चीस परसेंट लाभ हो जाए। चार लीटर दूध में एक लीटर पानी मिलाना होगा, इस अनुपात में मिलाना है मैं चार अनुपात एक में। यह हमारे प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक पर्स में पचास रुपए तथा बीस रुपए के पच्चीस नोट हैं, यदि पर्स में कुल छह सौ अस्सी रुपए हों तो प्रत्येक प्रकार के नोटों की संख्या अलग अलग ज्ञात करें। अब देखिए यहां पर मैं चेक करूंगा, ये पचास रुपया, ये बीस रुपया और ये छह सौ अस्सी रुपया, यूनिट एक समान है, चेंज बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है, चेंज नहीं करना इसमें। एक प्रश्न हमने देखा था यहां पर पैसे था या रुपए था तो चेंज करना था, लेकिन यहां पर रुपए रुपए दिया गया तो चेंज नहीं करना, ठीक है। तो यहां पर क्या करेंगे, पचास रुपए के पच्चीस नोट हैं, ठीक है, और बीस रुपए के कितने पच्चीस, बीस रुपए के कितने पच्चीस नोट हैं। अगर ये पैसे में होता तो सौ से डिवाइड करते, रुपए में है तो नहीं करना। पचास का गुना पच्चीस से कर दूंगा ये हो जाएगा बारह सौ पचास, बीस का गुना पच्चीस से कर दूंगा ये हो जाएगा भैया पांच सौ, ठीक है। ये बारह सौ पचास रुपए, ये पांच सौ रुपए और ये कितने छह सौ अस्सी रुपए। लगा दो भैया एलिगेशन मेथड, ठीक है, लगा दो। पांच सौ छह सौ अस्सी का अंतर कितना आ जाएगा एक सौ अस्सी, बारह सौ पचास छह सौ अस्सी का अंतर कितना आ जाएगा पांच सौ सत्तर आ जाएगा। कटा दो भैया, ठीक है, कटा दो। ये कितनी बार कटेगा, ये कटेगा, देखिए तीन से कटा दूंगा, तीस से कटेगा, तीस से ये कटेगा मेरा कितनी बार में, तीस से कटा दूंगा छह बार में, और तीस से ये कटेगा मेरा कितनी बार में, उन्नीस बार में। भाई बीस बार में कटते तब पूरा छह सौ हो जाता, उन्नीस बार में कटेगा तो छह अनुपात उन्नीस हो गया, छह अनुपात उन्नीस। अब यहां पर पचास रुपए के छह अनुपात है मेरे पास, पचास रुपए का अनुपात छह है और बीस रुपए का अनुपात मेरे पास कितना है उन्नीस। निकल के आएगा नहीं, बीस रुपए का अनुपात उन्नीस, पचास रुपए का छह, ये मेरा निकल के आ गया। अब देखिए यहां पर सीधा सीधा निकल के आ रहा है, छह का गुना मैं पचास से कर दूं, छह का गुना पचास से कर दूं तो कितने रुपए हो जाएंगे ये तीन सौ, और उन्नीस का गुना मैं बीस से कर दूं तो कितने हो जाएंगे मेरे पास सीधे सीधे तीन सौ अस्सी। अगर मैं दोनों को जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा ये छह सौ अस्सी। भाई दोनों को जोड़ दूंगा छह सौ अस्सी, इसका मतलब पचास रुपए के मेरे पास तीन सौ रुपए हैं और बीस रुपए के मेरे पास तीन सौ अस्सी हैं, दोनों मिला के छह सौ अस्सी हो गए। प्रत्येक प्रकार के नोटों की संख्या अलग अलग पता करनी थी, तो मेरे पास कितने नोट है भाई, पचास रुपए के छह नोट, बीस रुपए के उन्नीस नोट, पचास रुपए के मेरे पास मिलाऊंगा तो तीन सौ रुपए होंगे और बीस के मिलाऊंगा तीन सौ अस्सी। अलग अलग नोटों की संख्या पता करनी है तो नोटों की संख्या छह और उन्नीस है। यही मेरे पास प्रश्न का सही जवाब। क्लियर सभी को? अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, जीतने वाले उम्मीदवार को पैंसठ परसेंट मत प्राप्त हुए और वह 900 मतों से विजय हुआ। ज्ञात कीजिए कि मतदाता सूची में कितने मतदाता के नाम दर्ज हैं। भाई देखिए, मतदाता सूची की अगर बात करेंगे तो उसमें जितने भी होंगे 100, 200, 1000, 2000, वो अपने आप में पूरा 100 परसेंट होंगे, जितने भी होंगे। ठीक है, 100 परसेंट में से ये हो गया आपका पहला उम्मीदवार और ये हो गया आपका दूसरा उम्मीदवार, दो उम्मीदवार हो गए। कह रहा है कि जीतने वाले उम्मीदवार को पैंसठ परसेंट मत मिले। कितने मिले भाई? पैंसठ परसेंट मिले जीतने वाले को। तो हारने वाले को 100 में से कितने मिले होंगे भाई? 35 मिले होंगे। जीतने वाले को पैंसठ मिले हैं तो हारने वाले को 35। अब जीतने वाले को पैंसठ परसेंट मिले हैं और यहां गिनती में कितने मिले हैं? 900 मत से विजय हुआ है। गिनती में कितने मिले हैं? 900। अब ध्यान रखना, इस जीतने वाले ने हारने वाले को कितने मत से हराया? इसको पैंसठ मिले, इसको 35 मिले। कितने परसेंट से हराया इसने? इसको 30 परसेंट से हराया। कितने से हराया? 30 से हराया। और यहां कितने से हरा रहा है? 900 वोटों से हरा रहा है। कितने से? 900 से। तो 30 परसेंट की वैल्यू 900, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों? 30 हो जाएगी। 30 हो जाएगी कि नहीं? एक परसेंट की 30, तो 100 की कितनी हो जाएगी? 100 परसेंट की हो जाएगी दोस्तों 3000। तो मतदाता सूची में 100 परसेंट थे तो 100 परसेंट की वैल्यू 3000 आई, तो आपका आंसर कितना हुआ? 3000 हुआ कि नहीं हुआ? खत्म प्रश्न। समझ में आया? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी चुनाव में 20% मत अवैध घोषित हो गए। करीम और रावत दो उम्मीदवार थे। करीम ने 40% मत प्राप्त किए और 1600 मतों से पराजित हो गया। कुल कितने मतदाता में चुनाव में भाग लिया? देखिए, मतदाता जितने भी होंगे वो अपने आप में कितने होंगे भाई? 100 परसेंट। अपने आप में वो 100 परसेंट होंगे, चाहे कितने भी हों। उसमें से कह रहा है कि 20 परसेंट मत अवैध थे, अवैध थे। तो 100 में से जब 20 परसेंट अवैध थे तो बचे कितने भाई? 80 परसेंट बचे। अवैध हटा दिए तो वैध कितने बचे? 80 परसेंट। ठीक है, व्यक्ति दो हैं, करीम और रावत। एक व्यक्ति करीम है, एक व्यक्ति रावत है, दो चुनाव लड़ रहे हैं। कह रहा है करीम और रावत दो उम्मीदवार थे। करीम ने 40 परसेंट मत प्राप्त किए। वैध वोट कितने हैं टोटल? 80 हैं। 80 में से क्या कर रहा है वो? 40 परसेंट प्राप्त कर रहा है, तो 80 का मैं 40 परसेंट निकाल लूंगा। परसेंट का मतलब बट्टे में 100, दो जीरो से आपके दो जीरो के आठ चौके बत्तीस। तो करीम ने कितने प्राप्त किए हैं? 32 परसेंट। अब 80 में से 80 परसेंट में से करीम ने 32 प्राप्त किए, तो रावत कितने प्राप्त करेगा भाई? 48 प्राप्त करेगा कि नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा।
तो यहां पर कह रहा है कि करीम ने 40 परसेंट मत प्राप्त किए और 1600 मतों से पराजित हो गया। ये जो करीम है यहां पर परसेंट में कितने से पराजित हो रहा है? 48 से 32, यानी कि 16 से पराजित हो रहा है। और वोटों से कितनों से पराजित हो रहा है? 1600 वोटों से पराजित हो रहा है। तो 16 की वैल्यू 1600, तो एक की वैल्यू कितनी? एक की वैल्यू 100। जब एक की वैल्यू 100 तो 80 परसेंट मतदाता थे कि नहीं थे? जब एक ही परसेंट 100 तो 80 परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 8000 हो जाएगी। ये आपका सही जवाब हो जाएगा। बात क्लियर सभी को आसानी से समझ में आया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 300 ग्राम चीनी के घोल में 40 परसेंट पानी है, ठीक है, 40 परसेंट पानी है। अब यहां पर हमारे पास घोल है चीनी का और पानी का, ये घोल है, ठीक है। आपसे कह दिया उसने कि 40 परसेंट चीनी है, जब चीनी 40 परसेंट है तो पानी कितना होगा? 60 परसेंट, ठीक है। इसमें कितने ग्राम चीनी और मिलाई जाए कि नए घोल में चीनी की मात्रा 50 परसेंट हो जाए? भाई चीनी की मात्रा 50 परसेंट हो जाएगी तो पानी की मात्रा भी 50 परसेंट होगी, तभी तो मिलकर के कोई मिश्रण 100 परसेंट का होगा। कोई भी मिश्रण हो 100 परसेंट होता है उसकी वैल्यू। अब 40 परसेंट चीनी है तो 60 पानी होगा, तभी मिलकर दोनों सौ। 50 चीनी हो जाएगी तो पानी भी 50 होगा, तब मिलकर दोनों सौ। अब मैंने एक ट्रिक बताई थी आपको कि जो मिलाया जाए या घटाया जाए उसे काम में नहीं लेते, बताया कि नहीं बताया? तो आपके पास टोटल कितना था मिश्रण? 300 ग्राम था, 300 ग्राम था मिश्रण, ठीक है, 300 ग्राम। जो मिलाया जाए या घटाया जाए उसे काम में नहीं ले। आपने बोला गया है कि इसमें कितने ग्राम चीनी मिलाई जाए, चीनी मिलाने की बात कर रहा तो चीनी वाला पार्ट काम में नहीं लेना, ठीक है। आपके पास टोटल मिश्रण 300 ग्राम का है, बची हुई वैल्यू ऊपर वाली ऊपर ले लो, नीचे वाली वैल्यू को नीचे ले लो। पांच से जीरो, जीरो से जीरो गया, पांच से घटाऊंगा पांच छिक्के तीस, एक ही जीरो साठ, छह छिंग छत्तीस हो जाएगा और एक ही जीरो तीन सौ साठ। पहले मिश्रण हमारे पास कितना था? 300 था, 300 से हो गया 360, कितना बढ़ गया? 60 बढ़ गया। तो कितने ग्राम चीनी और मिलाई जाए? 60 ग्राम चीनी और मिलाई जाए। यही आपके प्रश्न का सही जवाब हो गया। बात समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एल्कोहल और पानी के 40 लीटर मिश्रण में 25 परसेंट एल्कोहल है, इसमें एल्कोहल कितने लीटर कम डाला जाता है वह 20 परसेंट हो जाता है। कितना डाला जाता है मुझे नहीं पता, ये आप, आप मुझे बताएंगे क्योंकि ये प्रश्न मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, ठीक है। कितना कम डाला जाता है ये आप मुझे बताएंगे क्योंकि ये प्रश्न मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं। आसान प्रश्न है, सभी बच्चे कर पाएंगे इस प्रश्न को, इतना आसान दे रहा हूं। तो सभी आप कमेंट कीजिए जल्दी जल्दी, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।